नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों यहाँ पर इम्पेशंस, डॉग फ्लावर और पेंजी मैंने एक साथ रख दिए हैं और देखिए कितनी बढ़िया फ्लावरिंग इनके अंदर चल रही है। पूरे के पूरे ये फ्लावर्स से पूरी तरीके से भरे हुए हैं। ये डॉग फ्लावर का ये वाला कलर है और इसके बाद जो है कुछ कलर इस तरीके से भी हैं और कुछ वो वाले कलर हैं। डॉग फ्लावर के मेरे पास इस बार काफ़ी सारे कलर हैं। इम्पेशंस मेरे पास दो ही हैं, इनकी कटिंग वगैरह भी मैंने लगाकर कुछ प्लांट बनाए हैं। और ये पेंजी मेरा जो मैं आप लोगों को अक्सर ही दिखाता रहता हूँ, बहुत बढ़िया फ्लावरिंग मेरी पेंजी शुरू से ही कर रहे हैं। आ, मुझे इस बार पेंजी के अंदर जितने अच्छे फ्लावर मिले शायद ही जो है मुझे इसके पहले और की मतलब जब मैंने इनके प्लांट्स को लगाया होगा ये किसी टाइम पर मिले हैं। इधर मैंने सारी गुलदावदी जो मतलब अप्रैल में मुझे कटिंग लगानी है इधर निकाल के रख दी है। और मैं, मैं पिटूनिया तो आप लोगों को दिखाया ही था, कितनी गजब की फ्लावरिंग पिटूनिया के अंदर हो रही है। ये पूरी रो फ्लॉक्स की है, बहुत सारी कलियां बन गई हैं। जल्द ही ओवरव्यू दूंगा तो पूरा फ्लावर से garden भरा रहेगा। एक रो ये पूरा डैंथस का है, यहाँ से लेकर वहाँ तक। और उसके बाद जो है ये स्वीट विलियम है, बीच में पूरा सारा रखा हुआ है मैंने। यहाँ पर ये शेल्विया है, बर्बीना है। और ये इधर इतना सारा जो मैंने एक साथ रखा हुआ है ये सारे आइस प्लांट हैं। एक रो सिर्फ इसमें गजनिया की, अभी इवनिंग का टाइम है, इनके फ्लावर्स खिले नहीं हैं, वरना मैं आप लोगों को दिखाता। और ये आपका जो है बहुत ही खूबसूरत एलाइसम, एलाइसम मुझे इस बार भा गया। नेक्स्ट टाइम मैं इसके और भी कलर्स को जो है ऐड करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि है क्या कि इतना बढ़िया इसके फ्लावर्स ने कवर किया है। ग्राउंड कवर के लिए जब ये लगाया जाता होगा तो कितना खूबसूरत लगता होगा। पेपर फ्लावर्स ने भी देखिए पूरी तरीके से बड्स जो हैं वो ले ली हैं। ग्रो बैग के अंदर लगे हुए हैं आगे वाले सारे प्लांट ब्लैक कलर वाले, लेकिन उसके अंदर भी बहुत कमाल की फ्लावरिंग चल रही है। और ये मैरीगोल्ड दूसरा लॉट जो है अब खिलने लगा है। एक बार मैंने इनके सारे फ्लावर्स को कट कर दिया था, तो ये दूसरी बार खिले हुए हैं इस बार। तो इधर ये विंटर garden है मेरा, पीछे के साइड में एनुअल क्रिसेंथेमम है। और जो परमा पेरेनियल प्लांट है मेरे, मैंने उनको सारे को प्रून वगैरह जो है वो कर रहा हूँ मैं। फ़िलहाल अभी वो फ्लावरिंग पर बहुत ही कम आए हुए हैं। तो आज की अपनी इस वीडियो में विंटर फ्लावरिंग को छोड़कर समर के अंदर हमें कौन-कौन से सीड्स लगा लेने चाहिए अभी, उसको मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे अगर मैं वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरी वीडियो को देख सकें।
इस लिस्ट का पहला पौधा जो आप लोगों के सामने है यह है कोचिया का, जिसे कोचिया ग्रास के नाम से भी जानते हैं। इसमें फ्लावर्स तो नहीं आते, लेकिन इसकी ग्रीनरी के लिए इसे समर के अंदर खूब लगाया जाता है और बहुत सस्ते में इसके बीज मिल जाते हैं। अगला पौधा जो आप लोगों के सामने है ये है बिंका का। बिंका हाइब्रिड और जो है देसी दोनों वैरायटीज में पाया जाता है, लेकिन हाइब्रिड वैरायटी में इसके बहुत सारे कलर ऑप्शन आप लोगों को मिल जाते हैं। देसी वाले में तो सिर्फ वाइट कलर और जो है एक लाइट पर्पल सा कलर आपको मिलता है। अगला जो प्लांट है जिसे आप सीड से लगा सकते हैं ये है पोर्चुला का और पर्सलेन का। हालांकि इनको कटिंग से ग्रो करना ज़्यादा आसान होता है, लेकिन इनके बीज भी जो है बहुत आसानी के साथ ग्रो हो जाते हैं। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है गिलाडिया का। गिलाडिया की भी बहुत सारी वैरायटीज आपको देखने को मिल जाएंगी। बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स इनके अंदर आते हैं और इनकी जो हाइब्रिड वाली वैरायटी होती है उनमें फ्लावर्स की साइज और फ्लावर्स के जो कलर्स होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं और देसी वैरायटी भी इनकी कम खूबसूरत नहीं होती और ये पूरे साल चल जाते हैं पौधे। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है सनफ्लावर का। सनफ्लावर भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं, बहुत बड़े-बड़े साइज़ के फ्लावर्स आते हैं और गर्मियों के अंदर लगाया जाने वाला ये सबसे ज़्यादा उगाया जाने वाला पौधा है। अगला जो प्लांट आप लोगों के सामने है ये है गोमफेरना का। गोमफेरना के भी सीड्स जो हैं बहुत आसानी के साथ आप लोगों को ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन मिल जाएंगे। कई सारे कलर ऑप्शन भी इनके अंदर बहुत आसानी के साथ मिल जाते हैं। बंचेज में खूब सारा फ्लावर देता है। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है जीनिया का। जीनिया के अंदर भी बहुत सारी वैरायटीज़ मिल जाएंगी, साथ ही साथ इनके पास इनके अंदर बहुत सारे कलर ऑप्शन भी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। जीनिया को भी इस टाइम पर सीड से ज़रूर लगाइए। अगला जो प्लांट आप, आप लोगों के सामने है ये है रूडबेकिया का। रूडबेकिया भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। इसके प्लांट तो बहुत हाइटेड नहीं होते हैं, लेकिन सीड से काफ़ी आसानी से ग्रो हो जाते हैं और, और इनमें भी आपको अलग-अलग वैरायटीज़ के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है यह है कॉक्सकॉम का। कॉक्सकॉम की देशी वैरायटी तो आप लोगों ने अक्सर ही गाँव वगैरह में लगी हुई देखी होगी, लेकिन जो आप लोगों की हाइब्रिड वैरायटी होती है इसके अंदर काफ़ी सारे कलर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जैसे कि येलो, पिंक, लाइट पिंक, तमाम तरह के कलर्स मिल जाएंगे और ये भी काफ़ी ज़्यादा उगाया जाता है समर के अंदर। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है यह है शेलोशिया का। शेलोशिया के अंदर भी काफ़ी सारे कलर ऑप्शन आप लोगों को मिल जाते हैं। कॉक्सकॉम के जैसे ही देखने में ये लगते हैं, लेकिन कॉक्सकॉम और शेलोशिया में जो है वो डिफरेंस होता है। नर्सरीज़ में इनके छोटे-छोटे पौधे भी इस टाइम पर मिलना शुरू हो जाते हैं, लेकिन सीड से उगाना ज़्यादा अच्छा होगा। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है यह है एनुअल पिटूनिया का। एनुअल पिटूनिया जो है वो पिटूनिया की फैमिली से बिलोंग करता है, लेकिन ये जो है गर्मियों के अंदर काफ़ी ज़्यादा उगाया जाता है। मैंने भी इसके वाइट कलर इस टाइम पर लगा लिए हैं। इस वाइट के अलावा अदर कलर ऑप्शन भी आप लोगों को मिल सकते हैं। अगला प्लांट जो लास्ट है वो है कॉस्मोस का। कॉस्मोस के अंदर भी काफ़ी खूबसूरत जो है तीन चार कलर आप लोगों को मिल जाएंगे। वैसे इनका येलो और डार्क ऑरेंज जो है वो काफ़ी ज़्यादा उगाया जाता है। तो दोस्तों ये है वो समर फ्लावरिंग प्लांट जिनको इस टाइम पर आप सीड्स से ग्रो कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर।
वैसे तो परमानेंट प्लांट भी काफ़ी सारे गर्मियों के अंदर फूल देने वाले मिल जाएंगे, लेकिन इनको आप जरूर लगाइए।
दोस्तों देखिए, एक बार फ्लावर कट करने के बाद मेरी गुलदावदी दोबारा से flowering कर रही है।
मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.
ये कुछ बर्ड्स।